एक बहुत important चीज है नीद के संदर्ब में अगर आप रात को सोने से पहले negative emotions के बारे में सोचते हो आप लोगों के बारे में बुरा सोच रहे हो या लोगों ने आपके साथ जो बुरा किया उसके बारे में सोच रहे हो बिल्कुल negativity भरके दिमाग में सोते हो तो सुबह जब आप उठोगे तो वो भी negative mindset के साथ ही उठोगे ये एक research के हिसाब से एक study हुई थी तो उन्होंने confirm किया है आप जैसे रात को जिस emotions को लेके सोते हो जिस भी mindset के साथ सोते हो अगर आप परेशान हो तो रात को परेशान होके सोगे तो सुबह भी वैसे ही उठोगे तो इसलिए रात को जब सोते हो तो एक अपने जिन्दगी में थोड़ी सी एक आदत में बदलाव ले आओ रात को सोने से पहले आप दिन में हुई positive चीज़ों के बारे में सोचो कुछ भी positive एक भी चीज positive हुई हो अगर positive नहीं हुई तो आप यह सोच के ही खुद को बता हो कि क्या negative हो सकता था वो नहीं हुआ यसे लोग सटक पे जाते हैं तो उनके accident हो जाते हैं कुछ बुरा हो जाते हैं जिसे खबरों में आप देखते हो कितनी सारी negative news होती है तो अगर आपकी life में कुछ positive नहीं हो रहा तो आप उस negativity जो negative चीज़े होती है उस चीज के बारे में सोचो और खुद को अच्छा feel करो अच्छा feel कराओ कि यार at least मैं इतनी बुरी situation में तो नहीं हो में साथ इतना बुरा हो सकता है लेकिन इतना बुरा तो नहीं हो तो इस किसम की gratitude जिसको thankfulness भी बोलते हैं ऐसी mindset के साथ आप जब रात को सोने जाओगे तो सुबह जब उठोगे तो आपका जो mindset होगा आपका जो emotions होगा वो बहुत positive और बहुत clear होगा यह एक नए दिन की शुरुआ करने के लिए बहुत सही तरीका है Thank you